हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई यूट्यूब चैनल मैं श्वेता शर्मा आज आपको पंडित ओमकार नाथ्था कुर्जी की जीवनी शॉट में कराने वाली हूँ तो आईए स्चार्ट करते हैं पंडित ओमकार नाथ्था कुर्जी का जो समय माना जाता है वो है 1897 से 1967 के बीच में इनका समय माना जाता है और ये ग्वालियर घराने से थे इनका जो जन्म इस्थान है वो है बड़ोदा के जहाज गाउं में इनका जन्म हुआ था और इनका जन्म समय है 1897 इनके पिता का नाम शुरी गौरी शंकर ठाकुर था मधुर आवाज की इश्वरिय देन जन्म से ही इने प्राप्त थी बाल्यकाल में शिक्षगण इनके कावे गायन से प्रसन हो जाते थे जब ये चौदे वर्ष की थे तभी पिताजी का इनके स्वर्गवास हो गया था ओमकारनाथ ठाकुर विशेश रूप से तो खयाल के गायक थे फिर भी दुरूपत धमान और टप्पा ये सफलता पूर्वग गा सकते थे पंडित मदन मोहन मालविय ने इनको संगीत प्रभाकर की उपादी से सबमानित किया संगीत जगत को देन इनका संगीत में क्या क्या योगदान रहा है आईए देखते हैं पंडित ओमकानाथ ठाकुर बनारस हिंदू विश्व विध्याले के संगीत विभाग के कुल गुरु रहे इन्होंने पुस्तकें लिखें, कौन-कौन से पुस्तकें लिखें देखते हैं हिंदी में लिखें इन्होंने प्रणम भारती वे संगी तांजली और गुजुराती में राग अने रस हिंदी और गुजुराती में ये बुक्स लिखें हैं इन्होंने 1955 में गरतंत्र दीवस के अफसर पर भारत सरकार ने पदम श्री की उपाधी से इनको नवाजा इनकी मृत्तियु हुई 28 दिसंबर 1967 में तो इस प्रकार हमने शॉट में किया पंडित ओम का नथ्था खुर जी का जीवन परीचे अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद